अब स्लाम अलेकों, सुबार बखेर बच्चों, क्याते हैं आप सब, उमीद कर दियों कि आप सब अपने धरों में मैफूज और सेहत बंद होगी, और अपने आस-पास के लोगों का खास ख़यार देने होगी, वैसे चुटियां कैसी गुज़ियां आप सब की, उमीद कर दिय यह भी बहुत अच्छी बुज़ियां होगी, और अब वक्त आ गया है कि हम अपनी पढ़ाई पर दुबारा तबज्वा रहें, आज जो हम पढ़ेंगे वो है हुर्फे तहजी, हम आज पढ़ेंगे हुर्फे तहजी, हुर्फे तहजी का पहला अलफाज है, लबज है अलि अलिफ, अलिफ विचारा हकेला उपर से नीचे मैं अपनोंको सिखाउंगी, अलिफ लिखते कैसे है, मेरे पास यहां पर है एक चौक, और अलिफ हम लिखेंगे, उपर से नीचे, उपर से नीचे क्या है ये अलिफ, अलिफ से क्या आता है, अलिफ से अल्ला, अलिफ से अल्ला, अल्ला ताला कौन है, अल्ला ताला हमारी खालिक और मालिक है, अल्ला ताला कौन है, अल्ला ताला हमारी खालिक और मालिक है, अलिफ से अल्ला, मेरे साथ पर, अलिफ से अल्ला, और अलिफ से क्य अलिफ से आता है अनार, अलिफ से अनार, अलिफ से अनार, अलिफ से अनार, अलिफ से अनार, अप लोग को क्या लगता है, अनार का रंग क्या है, क्या ये हरा है, ये लाल है, अनार, लाल होता है, अनार का रंग क्या होता है, लाल, अलिफ से अनार, अलिफ से अनार, और ये क् क्या आपको पता है ये क्या है ये हैं अंगूर क्या है ये अंगूर अलिफ से अल्ला अलिफ से अनार अलिफ से अंगूर और अलिफ से अल्मारी अलिफ से अल्ला अलिफ से अनार अलिफ से अंगूर अलिफ से अल्मारी और यहां मेरे पास मौझूद है एक सेंड पेपर क्या है ये एक सेंड पेपर और मैं आपको बताऊंगी अलिफ किस तरह से लिखते हैं इसके लिए सबसे पहले हम अपने हाथ अच्छी तरह से डब करेंगे बिल्कुल इस तरह से और अब हम अपनी दो उंगलियों का इस्तेमाल करेंगे एक दो और अलिफ उपर से नीचे उपर से नीचे उपर से नीचे अब हम इसे वापिस रख देंगे और यहां मेरे पास मौझूद है एक सेंट्रिप क्या है ये centric और अब हम दुबारे से अलिफ रिखेंगे अलिफ उपर से नीचे उपर से नीचे उपर से नीचे एक बार और बोलें अलिफ उपर से नीचे अब हम इसको भी वाद सकें अब आप मेरे साथ बोलें अलिफ से अल्ला, अलिफ से अनार, अलिफ से अंगूर, अलिफ से अल्मारी अमीद करती हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगेगी और आप हमारी और भी वीडियो को शौक से देखेंगे अपना फास हया लखिए और अपने घरों में महफूज लगे